हेलो एबरीवन स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सास भहूस किचन में और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी और मावे की गुजिया की रेसिपी तो चलिए शुरू करते हैं तो पहले हम आटा तयार कर लेंगे गुजिया के लिए और मैं यहाँ पे अच्छे तरीके से मिलाना है जब तक घी पूरे आटे में मिक्स ना हो जाए और हम मुठी बंद करें तो यह अच्छे तरीके से मुठी में बंद होने लग जाए तब तक मिक्स करें और देखिए यह आटा बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है तो अब इसमें हम थोड़ा थ क्षाइट लगाना है तो पानी एक बार में शारा ना डाले और इसमें पानी भी कम लगेगा क्यूंकि आटे का डूल लगाना है बिल्कुल टाइट इस तरीके से डू लगाने के बाद इसको रख देंगे साइड में ढख के कम से कम 15-20 मिनट के लिए जिससे आटा अच्छे त कढ़ाई को पहले कढ़ाई गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे गी और आप चाहें तो रिफाइन डॉल भी ले सकते हैं लेकिन घी से इसका टेस्ट अच्छा आएगा और यह गर्म हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा पहले ड्राइफ रूट्स जो है वह रोस्ट कर लेंगे तो मैंने यहाँ पे काजू, बदाम और थोड़े से मुफली लिये हैं अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं इन सारे चीजों को डालने के बाद थोड़ा सा इसको भून लेंगे ज्यादा नहीं पकाना है इसको थोड़ा सा भून लेंगे तो यह थोड़ा सा क्र करीब सूजी लिया है और 500 ग्राम के करीब मैं यूज करूंगी मेवा अगर आप कॉंटेटी कम या ज्यादा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अगर इसे लाइर ब्राउन होने तक नहीं भूनना चाहते हैं तो लेकिन थोड़ा सा जरूर भूने जिससे इसका कच्छा पंदूर ह जाए और यह खाने में टेस्टी लगे बिलकुल कच्छा ना ढाले शूजी को और इसको भूनने में भी ज्यादा टाइम नहीं में लगेगा चाहर से पांच पंद का टाइम conserv और सूजी भूने की तयार हो जाएगा और यहां शूजी भून चुका है और हलका सा कलर Vy लाने की जरूरत नहीं है क्योंकि नारियल की बुरादा से खुदी ओयल जो है रिलीज होता है तो इसको हलका सा हम रोस्ट कर लेंगे और फिर जिसमें हमने सूजी निकाला था उसी बरतन में इसे भी निकाल लेंगे और यहां पर नारियल का बुरादा भी रोस्ट होके तयार और आप देखिए मैंने दोनों चीज एकी बरतन में निकाला है और इसे थोड़ा सा मिक्स कर देंगे जिससे ये ठंडा हो जाए एक जगह जमा रहेगा तो ठंडा होने में टाइम लगेगा और फिर उसी कढ़ाई को चढ़ाते हुए मैं इसमें थोड़ा सा भूनूंगी मेव को तो मैंने यहां पर यह खोया लिया है उसी कटोरे से डेर कटोरा और इसको हमें भूनना है एक से दो मिनट लो फ्लेम पर जिससे यह थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और भून भी जाए और इस स्टेप को फॉलो करते हुए एक बार आप गुजिया जरूर बनाईएगा आपक जो को हम निकाल के ठंडा होने देंगे क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो इसमें चीनी मिक्स करने में सही होगा क्योंकि हम गर्म में अगर चीनी डालेंगे तो वो मेल्ट भी हो जाएगा और हमारा मिक्षर गीला हो जाएगा तो यहां पर ठंडा हो चुकाता सब तो मैंने इस मिश्मिश को जरूर बारिक काटके ही डालें और इन सारे ड्रैफ रूट्स को डाल देंगे हम इसी मिक्षर के साथ और सारी चीज़े डालने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है जिससे सब कुछ की कौन्टिटी एक साथ मिक्स हो और अगर आप बनाना चाहते ह हैं बिना मेवा के तो आप बिना मेवा के भी बना सकते हैं वह भी बहुत टेस्टी लगता है गुजिया खाने में और यहां पर मुझे मेरा बरतन लग रहा था चोटा तो मैंने बरतन चेंज कर लिया है और इस बरतन में अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर लूंगी और आप कितना पसंद है गुजिया वह भी जरूर बताईएगा तो यहां मिक्स हो चुका है यह सारा चीज तो गैस पर चड़ा दिया है मैंने तेल को गर्म होने के लिए और जब तक तेल गर्म हो रहा है यहां पर हम इस आटे को देख लेते हैं आटे का ढखन हटा के एक बार इसको मिक्स कर देंगे और आटा बिलकूल परफेक्ट कंडिशन में है ना ही ज्यादा टाइट है और ना ही ज्यादा सॉफ्ट है और इसे अब मैंने छोटी छोटी लोई बना के ले लिया है और मैं यहां पर आपको तीन से चाट डिजाइन दिखाने वाले हूं गुजिया बनान जाएगा वरना खुलने के चांसे ज्यादा रहेंगे इस तरीके से लॉक करने के बाद एक बार हाथ में उठा के दोनों उंगलियों से भी हम इसको लॉक कर देंगे जिससे ये खुलने के चांसे बिलकूल ही कम हो जाए इस तरीके से इसको प्रेस कर देंगे हम नीचे और ए दूसरी लोई लेंगे और इसका भी हम एक पूड़ी बेल लेंगे और पूड़ी बनाने के बाद अगर आपके पास गुजिया बनाने वाली मशीन है तो दूसरा जो डिजाइन हमारा बनेगा वो मशीन से हम बनाएंगे तो इसमें भी हम एक चमच डाल देंगे गुजिया के म पनाएंगे तो दुबारा से एक हम लोई लेंगे और इसको पूड़ी की शेप में बेल लेंगे और आप जरूर बताना कि आपको सबसे आसान वाला जो है डिजाइन वो कौन सा लगा तो दुबारा से इसमें फिलिंग ढालके इसमें लगा देंगे तोड़ा सा पानी और फिर इसको भी लॉक कर देंगे मुझे जो सबसे अच्छा और आसान डिजाइन लगा वो मैं आपको आगे बताऊंगी तो ऐसे लॉक करते हुए दुबारा से हमें फॉक लेना है और इस तरीके से प्रेस करना है अब आप सोच रहे होंगे ये तो सेम डिजाइन है लेकिन नहीं ये दूसरा डिजाइन है और फिर फॉक से इस तरीके से प्रेस करते हुए बीच बीच में इसको डिजाइन में हम निकाल देंगे और ये हमारा एक फूल सा बन जाएगा और देखे कितना प्यारा लग रहा है सारे आटे का इसी तरीके से डिजाइन बनाते हुए गुजिया तयार कर लेंगे आपको जो भी डिजाइन सबसे आसान लगे उसे डिजाइन को फॉलो करते हुए आप फटा फट जटपट से बना सकते हैं गुजिया को किसी को बुलाने की भी जंजट नहीं है और आपकी भी महनत जादा नहीं लगेगी सबसे असान जो है वो तो फॉक वाला ही है कि प्रेस करें और फॉक से डिजाइन बना दे और गुजिया का डिजाइन बनके तयार है लेकिन जो डिजाइन देखने में अच्छा लगा वो फॉक वाला ही है लेकिन जब बीच में प्रेस करते हुए उसे फूल का डिजाइन बनाते हैं वो वाला डिजाइन मुझे ज्यादा अच्छा लगा तो यहाँ पर सारे गुजिया को तयार करने के बाद हम इसे तेल में फ्राइ कर लेंगे तो चलते हैं अब हम गैस की तरफ तो यहाँ तेल तयार हो चुका है गर्मों के तो इसमें डालेंगे गुजिया को धीरे धीरे और जितना गुजिया इसमें एक बार में आ सके सारे ग जब गुजिया अंदर से भी थोड़ा पक जाएगा और इसकी कंडिशन जो रहेगी वो भी बिल्कुल कुर्कुरी सी बनेगी और जब गुजिया थोड़ा सा ब्राउन हो जाए तब तक इसे फ्राइ करेंगे आपकी पसंद है अगर आपको लाइट ब्राउन चाहिए तो आप उस कंडिशन तक इसको फ्राइ करें मुझे तो थोड़ा डाइक ब्राउन ही ये पसंद आता है और यहाँ पे गुजिया भी बिल्कुल परफेक्ट कंडिशन में है अभी ब्राउन भी हो चुका है तो इसे निकाल लेंगे हम और इसी तरीके से हम सारे गुजिया को फ्राइ अच्प भी जरूर करें ऐसे धीरे धीरे करते हुए सारे गुजिया को हम फ्राइ कर लेंगे एक बार में जितना गुजिया आप इसमें डाल दें क्योंकि ये फ्राइ होते होते तो हुई जाएगा सारा तो टेंशन ना लेकि ये चिपक जाएगा यह खुल जाएगा ऐसा तो मेरा गुजिय को तो बनाओगे दिखा देती हों कि हमारे गुजिय की अंदर की फिलिंग कैसी है और यह उसक्त optim बनी है तो यह तयार है हमारे गुजियल बिलकुल पॉफेक्टली तो मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना मिलती हूँ आप से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई